Doubtnut के लाइव सेशन में। तो सभी बच्चे कैसे हैं? बढ़िया, सभी घर में स्वस्थ हैं, मस्त हैं और पढ़ाई में व्यस्त थे कि नहीं भैया? दो दिन की मेरी तरफ से मिल गई है छुट्टी, पर अब नहीं होने देंगे छुट्टी की आपकी कोई भी क्लास में कमी आए। तो आपको आज सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक से होने जा रहे हैं रूबरू, जिसमें IS MATTER AROUND US PURE का सबसे तगड़ा और सबसे हाई वेटेज का जो क्वेश्चन बनता है वो इसी टॉपिक से बनता है कि बताओ भैया एक दो तीन चार पाँच ऐसे कोई अलग अलग सब्सटेंस तुम्हें मिलाकर दे दिए जाएंगे कि इनकी जुदाई की टेक्निक क्या होगी। तो इनको जुदा करने के लिए अलग अलग टेक्निक अपन देखने वाले हैं आज की क्लास में, जिसमें अलग अलग कंपोनेंट्स जो Mixture के होते हैं उनके लिए टेक्निक भी अलग अलग प्रॉपर्टी पे करती है डिपेंड। तो वही आज सीखेंगे। तो लगाते हैं अपना लेक्चर नंबर नाइन मेरे साथ, जो कि मैं नवजोत कौर। और यहाँ पर जब तक बच्चा लोग सारे इकट्ठे हुए हैं तब तक हम फटाफट से एक छोटी सी अनाउंसमेंट कर देते हैं ताकि किसी भी बच्चे का कोई भी इंपॉर्टेंट पास मिस ना हो। अब देखो यहाँ पर Doubtnut ने आपके लिए क्लास नाइन्थ इंग्लिश माध्यम से वीआईपी कोर्स एक जून से कर चुके हैं शुरू, और इस कोर्स में आपको पढ़ाने वाली टीचर्स है टॉप की, जिन्होंने बोर्ड्स में बेहतरीन रिजल्ट शो किया है। और इन प्रीवियस ईयर के रिजल्ट के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कि कितने सारे बच्चे यहाँ पर बेस्ट रिजल्ट शो करते हुए यहाँ पे परफॉर्मेंस शो कर रहे हैं। और साथ ही के साथ बच्चों यहाँ पर टॉप टीचर्स आपको यहाँ पे पढ़ाएंगी, जो कि आपको physics, chemistry, bio, social studies, maths, English with English grammar सब सब्जेक्ट से कराएंगी रूबरू। और इन टीचर्स की गाइडेंस के अंदर बच्चा लोग आप यहाँ पे इस वीआईपी कोर्स में होमवर्क, नोट्स, टेस्ट, हर तरह का क्वालिटी कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाएगा, जिसमें मौजूदा होमवर्क और टेस्ट के क्वेश्चंस में आपको वीडियो सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा। और इवन क्लासेस चाहे आप लाइव देखें या रिकॉर्डेड देखें, आपके हर डाउट का होगा सफाया। तो जो जो बच्चे इस कोर्स को ज्वाइन करने में इंटरेस्टेड हैं, आपकी स्क्रीन पर है नंबर, इस नंबर पे धड़ाधड़ लगाओ कॉल और अपने कोर्स की सारी जानकारी यहाँ से पा सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे इसी क्लास के नीचे कर सकते हैं कमेंट। इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स को हमारी टीम कर लेगी खुद कांटेक्ट। और बच्चे लोग अभी आपकी स्क्रीन पर ना एक छोटू सा पोल आएगा जिसका छोटू सा हाँ और ना में देना है जवाब। तो जल्दी से बताइए कि कौन कौन से बच्चे इंटरेस्टेड हैं, जल्दी से।
भैया हाँ और ना में देना है जवाब बस। तो सभी बच्चे आ चुके हैं। तो यहाँ पर सभी को very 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 warm good morning. अब यहाँ पर आज अपन सेपरेशन मेथड करने वाले हैं। पहले तो सब बच्चे बताओ, सब बढ़िया हैं, घर में स्वस्थ हैं, मस्त हैं, पढ़ाई वढ़ाई करी कि नहीं करी दो दिन? तो यहाँ पे दो दिन जब मैं लाइव नहीं आई, लगता नहीं है कि बच्चों ने कुछ खुद से पढ़ा होगा। पढ़ा कि नहीं पढ़ा? खुद से पढ़ाई करी कि नहीं करी बच्चा लोग? तो जब भी ऐसा हो ना, कोई टीचर छुट्टी पे हो और आप यहाँ पे इंतजार कर रहे हो, तो आपको क्या करना है, खुद से भी टॉपिक्स में डाउट निकाल के रखने कि अगली बार टीचर जब आए तो अपन यहाँ पे डाउट की वर्षा कर दें कि मैम इस टाइम को हमने ऐसे यूटिलाइज किया था, है ना। तो बिल्कुल कमी नहीं रहनी चाहिए अपनी पढ़ाई में किसी के आने और जाने से, है ना। अब जैसे इस चैप्टर की बात करें तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट टेक्निक कि कैसे कोई भी कंपोनेंट, कोई भी Mixture के अलग-अलग कंपोनेंट बैठे हो तो उनको सेपरेट कैसे किया जाए, और सिंपल भाषा में बोले तो जुदाई के तरीके देखने हैं कि कैसे अलग-अलग किया जाए। जैसे तुम देख पा रहे हो कि यहाँ पर ये बच्चा तो ऐसे ही खड़ा है, इसको छोड़ दो भैया, ऐसे ज़्यादा इमोशनल हो जाएगा हमारा कंटेंट, इसको छोड़ दो। यहाँ पे, यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज अलग थी और मान लो इसकी प्रॉपर्टीज अलग थी, ठीक है। अब यहाँ पर इनकी प्रॉपर्टीज अलग, इनकी प्रॉपर्टीज अलग। अब प्रॉपर्टीज अलग-अलग होने के कारण दोनों की बनती नहीं थी, है ना। बनेगी नहीं तो ये अलग हो जाएगा बिल्कुल, ये बिल्कुल अलग हो जाएगा। तो यहाँ पर इनको अलग करने में कोई ना कोई तो बीच में बाधा रहा होगा ना। तो थर्ड पर्सन जब आता है, इनको थोड़ी सी आग लगाता है, थोड़ा सा भड़काता है, और थोड़ा सा भड़काने पर इनकी एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज, उसने कहा भैया तेरी प्रॉपर्टी ये है, तेरी प्रॉपर्टी ये है, मतलब तेरे व्यवहार ऐसा है, तेरा व्यवहार ऐसा है, तुम दोनों की एक साथ नहीं बन सकती, तुम दोनों को अलग-अलग रहना चाहिए, भैया वो हो गए अलग-अलग। तो इस सेपरेशन टेक्निक में अलग-अलग दस टेक्निक अपने को पढ़नी है, जिसमें फिजिकल प्रॉपर्टीज मेन रीजन है जो दोनों की फिजिकल प्रॉपर्टीज का व्यवहार का अलग-अलग तरीका होता है, तो उससे सेपरेशन बहुत बहुत ज्यादा होने के चांसेस हो जाते हैं, है ना। तो रियल लाइफ से रिलेट करते हुए चलेंगे, ठीक है। पढ़ा है दबाकर, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। चलो तो यहाँ पर शुरू करें हम। अब देखो यहाँ पर ना आज की क्लास में filtration, magnetic separation, sublimation, evaporation और क्रिस्टलाइजेशन, ये पाँच मेथड मैं तुम्हें कराऊँगी, ठीक है। तो इन मेथड को जानने के लिए अपने को क्या करना है, मतलब अप्रोच ऐसी होनी चाहिए बच्चा लोग कि अगर मुझे अपने बोर्ड के एग्जाम में जो कि टेंथ में होंगे बढ़िया मार्क्स लाने हैं, तो अपना बेस मतलब अपनी बुनियाद, अपनी नींव नाइन्थ में तगड़ी बनानी होगी। और अगर यहाँ बेस तगड़ा बन गया तो आगे जाकर भैया मुझे याद करोगे कि यहाँ से नाइन्थ पढ़ी थी, अब टेंथ में ज़्यादा मशक्कत नहीं करनी पड़ रही। अब उसी के बाद भैया बेस यहाँ, बुनियाद यहाँ बना ली। अब सारी चीजें होती है स्ट्रेटजी से। किससे होती है? स्ट्रेटजी से। मतलब अगर तुम बुकिश लैंग्वेज को बोलो ना भैया कोई काम नहीं आएगी। अगर तुमने उस बुक में से जो पढ़ा उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया, उसकी स्ट्रेटजी नहीं बनाई कि कैसे ये टॉपिक पढ़ लिया है तो इस पे अब अलग-अलग बुक से क्वेश्चन उठाने हैं, उसके बाद इस टॉपिक को जब पढ़ लिया है तो इस पे प्लानिंग करनी है कि क्वेश्चन आने के चांसेस क्या है, पेपर में कितनी बार ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है, क्या इस टॉपिक पे फालतू का टाइम वेस्ट तो नहीं कर रहे। तो जब तक स्ट्रेटजी नहीं होगी ना कि हमारा एम क्या है, हमारा गोल क्या है, हमारी प्लानिंग क्या है, तो बुक्स से ज्यादा अपने को प्रैक्टिकल लाइफ में इसको रिलेट करते हुए चलना है और बाद में बुक्स पढ़नी है। ठीक है, तो आज का बेसिक लेक्चर यही होगा कि हम प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेट करते हुए चलेंगे कि क्या-क्या चीजें हम ऐसे एग्जाम्पल देखेंगे हमने डेली लाइफ में देखे हैं जो ये यूज होते हैं। ठीक है, क्लियर बच्चा लोग सभी को अच्छे से बहुत अच्छे अप्रोच लगानी है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो बच्चा देखिए, सबसे पहला है कि ये दरार कैसे पड़ सकती है, मतलब ये सेपरेशन टेक्निक जो है इसमें डिफरेंसेस आने से दरार कैसे पड़ जाती है, कैसे पड़ सकती है बताओ भैया। आज बच्चे बहुत कम है, कहाँ है तुम्हारे नन्हे मुन्ने आगे वाले बच्चे? मतलब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक करा रही हूँ और बच्चे आधे हैं, क्यों ऐसे? दो दिन मैं गायब रही तो तुम भी गायब हो गए, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों बच्चा लोग? बुलाओ जरा अपनी जनता पार्टी को, बुलाओ कि भैया बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर तुम्हारा शुरू हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, और इस टॉपिक से क्वेश्चन फॉर श्योर बनेंगे। तो इसके क्वेश्चन भी आज हम करके देखेंगे इन पांच प्रॉपर्टी के बेसिस में, और तगड़ी तरीके से कंसेप्ट क्लियर कराऊंगी। अब देखो, दो लोगों की जुदाई के बीच में डिफरेंसेस कैसे आते हैं, ये दरार कैसे पड़ जाती है। ठीक है, अब वो अलग घर में रह रहा है, ठीक है, ये अलग घर में रह रही है, ये दरारें कैसे पड़ गई, है ना, ये दरारें कैसे पड़ गई ये देखना है अपने को। अब ये दरार पड़ने के पीछे हमारे ये सात रीजन है, और ये और भी रीजन हो सकते हैं, जैसे बॉइलिंग पॉइंट का अलग-अलग होना, भाई एक जना अलग बात पे आग बबूला होता है, एक जना अलग बात पे आग बबूला होता है, एक का आग बबूला होने का रीजन, गुस्सा होने का रीजन बहुत ज्यादा अमाउंट में, एक बिल्कुल शांत होके बैठ जाता है। तो सबकी अलग-अलग डिफरेंसेस है। और पार्टिकल साइज का डिफरेंस है, देन एक में चुंबक की प्रक्रिया मतलब दूसरे की तरफ आकर्षण का ज्यादा डिफरेंस है, एक नहीं होता होगा अट्रैक्ट, एक होता है सब्लिमाइट, सब्लिमाइट मतलब डायरेक्टली सॉलिड से गैसियस स्टेट में जाना, है ना, या फिर वो ना जाता हो, और या फिर पार्टिकल के वेट में ज़्यादा डिफरेंस हो, या वॉलेटिलिटी क्या होती है, इवेपोरेट होने की क्षमता। अगर किसी चीज़ को गर्म कर रही हूँ वो इवेपोरेट होकर गैसियस स्टेट में कन्वर्ट हो जाती है ना, तो इसे बोलते हैं उसकी वॉलेटिलिटी बहुत बढ़िया है। और सॉल्युबिलिटी मतलब घुलने की क्षमता, किसकी? घुलने की क्षमता। तो घुलने की क्षमता, जैसे पानी में चीनी मिलाओ घुल जाएगी, पर पानी में मिट्टी मिलाओ नहीं मिलेगी। तो सॉल्युबिलिटी के बेसिस पर भी हमारे डिफरेंसेस आ जाते हैं। तो boiling point, particle size, attracts to magnet, sublimate और नॉट, या फिर वेट ऑफ पार्टिकल्स, या वॉलेटिलिटी या सॉल्युबिलिटी, इनके बीच में इनके होने से दरार पैदा हो जाती है। ठीक है बच्चों, मेरी तबीयत खराब थी इसलिए मैं नहीं आई थी, अब बिल्कुल दुरुस्त हूँ, तो आपकी क्लास में अब कोई खेद नहीं आएगा। ठीक है, चलो शुरू करें। इतना सभी को क्लियर है तो थम्स अप जल्दी से भेज दो, क्योंकि अपन अब आने वाले हैं पहली सेपरेशन टेक्निक पर, मतलब पहली जुदाई की टेक्निक पर कि क्या-क्या पार्टिकल्स ऐसे होते हैं जिनको इस टेक्निक से अलग किया जा सकता है। तो पहली टेक्निक है भैया फिल्टरेशन। फिल्ट्रेशन में दरार का कारण क्या है कि पार्टिकल का साइज एक का होता है बड़ा, एक का होता है छोटा। तो यहाँ पर अपन देख सकते हैं कि फिल्टर पेपर को ऐसे रोल करके रखते हैं, ठीक है। यहाँ पे ना ऐसे फिल्टर पेपर को अपन रोल करके रखते हैं, ऐसे कोन सी बनाकर, जैसे जिस कोने में तुम यहाँ पे चने वने वो बाहर ठेला लेके खड़ा होता है ना, चने वने सब प्याज व्याज कटवा के बिल्कुल चाट मसाला यहाँ पे भेल पूड़ी बना के खा रहे होते हो, उसी तरह से एक रोल बनाकर इस फिल्टर पेपर पे एक फनल पे रख दिया जाता है और जो भी सॉल्यूशन होगा उसको यहाँ से पटका जाता है, ठीक है। अब उस सॉल्यूशन में क्या होगा, सैंड एंड वाटर। क्या होगा, सैंड एंड वाटर। अब तुम्हें पता है कि पानी मिट्टी में घुलेगी नहीं, एक के पार्टिकल्स बहुत स्मॉल है, एक के पार्टिकल्स बहुत लार्ज है, जिसके पार्टिकल लार्ज होंगे वो फिल्टर पेपर पे इकट्ठी होती जाएगी और पानी नीचे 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 फिल्ट्रेट की फॉर्म में इकट्ठा होता जाएगा। जो फिल्टर पेपर से पास हो जाता है उसे फिल्ट्रेट कहते हैं, और जो फिल्टर पेपर में ही रह जाता है पार्टिकल साइज बड़ा होने के कारण उसे रेसिड्यू कहा जाता है, ठीक है। तो इस तरह से अपने को पता होना चाहिए कि फिल्ट्रेशन टेक्निक कहाँ यूज होनी है, जहां पे पार्टिकल का साइज बहुत ज्यादा हो तो उसको सॉल्यूशन को फिल्टर कर दो, उसमें पानी वगैरह कुछ होना चाहिए जो फिल्टर। अगर तुम यहाँ बोलो कि दूध को फिल्टर कर दो तो भैया दूध में से कुछ नहीं निकलेगा, वैसे का वैसे ही पूरा फिल्टर हो जाएगा। और अगर तुम बोलो यहाँ पे चीनी और पानी के सॉल्यूशन को फिल्टर कर दो तो यहाँ पे चीनी घुल जाती है भैया, सॉल्युबल है उसमें, तो वो भी यहाँ पे फिल्टर पेपर में रेसिड्यू नहीं छोड़ के जाएगी, रेसिड्यू नहीं छोड़ के जाएगा, उसमें फिल्ट्रेशन लगाने का कोई मतलब ही नहीं बनता।
ठीक है, जैसे कि अगर तुम चाय बना रहे हो भैया, पतीला चढ़ाया तुमने तवे पे और गैस पे, ठीक है, और उसकी गैस ऑन करी, पानी डाला, चीनी डाली। अब चीनी डाल के तुम सोचो कि भैया यहाँ पे चाय बन जाएगी, ऐसा तो है नहीं, चाय पत्ती भी डलती है। अब चाय पत्ती ना सॉल्युबल भी नहीं है, पार्टिकल का साइज भी बड़ा है, तो तुम देखो जब लास्ट में दूध डालने के बाद पूरा उबाला आने के बाद तुम चाय पत्ती की छन्नी से चाय को कप में डाल रहे होते हो तो चीनी तो उस, अ, छन्नी के ऊपर नहीं आती ना, क्या क्या बच जाता है भैया? अगर तुमने अदरक डाला है तो वो बच जाएगा, तुमने इलायची डाली है तो वो रेसिड्यू में हमारी छन्नी पे बचेगा, और चाय पत्ती तो ज़रूर से ज़रूर बचेगी क्योंकि पार्टिकल का साइज बड़ा था, वो चाय की छन्नी से नीचे नहीं जाएगी। तो भैया चाय पत्ती वाली चाय तो वैसे ही नहीं पी पाते, इसलिए छन्नी का इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर पता लग गया कि कैसे Mixture के दो कंपोनेंट को पार्टिकल के साइज पर जब अलग अलग करना हो तो फिल्ट्रेशन प्रोसेस अपन लगाते हैं। ठीक है, सभी को अच्छे से, बहुत अच्छे से। अभी वोलेटिलिटी भी बताऊंगी, एक बार बता चुकी हूँ, आगे जब आएगा तब और बताऊंगी। ठीक है, अब अगली टेक्निक है हमारे पास इवेपोरेशन। देखो वोलेटिलिटी यहाँ पे आ गई। वोलेटिलिटी होती है जैसे कि अगर हम देखें, मेरे पास ना एसीटोन है, नेल पेंट रिमूवर है, ठीक है, एक जगह पानी है, मैंने एक हाथ पे नेल पेंट रिमूवर का लिक्विड रख दिया और एक हाथ में थोड़ा सा पानी रख दिया, दोनों का अमाउंट सेम रखा। अब मैं क्या कर रही हूँ कि दोनों को ना यहाँ पर धूप में लेके खड़ी हो जाती हूँ या नॉर्मल एटमॉस्फेयर में भी खड़ी हो जाती हूँ, पर पानी की इवेपोरेट होने की क्षमता होगी कम, वेयर एज एसीटोन में इवेपोरेशन का रेट बहुत ज़्यादा होगा, ये बहुत वोलेटाइल है, ये स्किन की हीट से ही इवेपोरेट हो जाता है। तो जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम हो उसकी वोलेटिलिटी ज़्यादा होती है, मतलब इवेपोरेशन होने की क्षमता, मतलब वेपर्स बनाने की क्षमता, वेपर्स बनाने की क्षमता। क्लियर है? तो यहाँ पे क्षमता किसकी ज्यादा है? नेल पेंट रिमूवर की। तुमने देखा है कि कैसे फटाफट से फुर हो लेता है वो, और यहाँ पे हाथ की हीट को भी ले जाता है और हीट ले जाता है, कूलिंग इफेक्ट छोड़ जाता है। तुम्हें पता है इवेपोरेशन कॉजेज कूलिंग इफेक्ट। तो यहाँ पे इवेपोरेशन में अपन किस बेसिस पे अलग करते हैं? वोलेटिलिटी के बेसिस पर। ठीक है, क्लियर है? तो इसका बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है कि तुम्हें यहाँ पर coloured dye, coloured dye from ink निकालनी है। ठीक है, तो जैसे तुम्हारे पास पायलट वायलेट पेन होता है ना, पायलट वगैरह पेन की जो इंक होती है उस इंक को अपन ने यहाँ पर नीचे पानी बॉईल कर रहे हैं। ठीक है, ये बीकर है, इस बीकर के अंदर पानी है, ये नीचे ट्राइपॉड स्टैंड है, तीन डंडों वाला ये एक स्टूल सा होता है, ठीक है। ट्राइपॉड ऐसे इस तरह से स्टैंड होता है तीन डंडों का, ठीक है। उसके ऊपर हमारी जाली लगी होती है, उस जाली पे अपन ने बीकर रखा है, नीचे लगाया है बर्नर जिससे लगाई है आग, उस जाली से आग ऊपर जाती है, बीकर को गर्म करती है, पानी भैया उबलेगा, पानी उबलेगा, ऊपर एक कांच की जो होती है ना हमारी, कौन से कांच की, ऐसे तुमने वो व्हाइट कलर का देखा है, मार्बल वाला जो हमारा स्किन होती है, मतलब एक उस कांच की प्लेट को अपन इस बीकर के ऊपर ढक के रख देते हैं और उसके ऊपर इंक डाल देते हैं। क्या डाल देते हैं? इंक डाल देते हैं। तो Mixture किसका है? इंक का। अब इंक में से ना पानी की बॉयल होने की क्षमता बहुत ज्यादा है भैया। नीचे पॉइंट पानी बॉयल हो रहा था, डायरेक्टली मैंने इंक बीकर में नहीं डाली है वरना इंक जल जाएगी। मैंने क्या किया, पानी नीचे बॉयल हो रहा है, पानी की भाप उस चाइना डिश पे लग रही है और उस चाइना डिश पे जो भाप लग रही है उसमें इंक पड़ा हुआ है थोड़ा सा, तो उसको हीट मिलती जा रही है, मिलती जा रही है, मिलती जा रही है और हीट मिलते मिलते में उसमें से पानी हमारा निकलता जा रहा है, पानी हमारा इवेपोरेट होता जा रहा है, उसके वेपर्स बन रहे हैं, देख रहे हो वेपर्स बन रहे हैं, तो उसके वेपर्स बन के यहाँ पर वाटर इवेपोरेट हो गया और वाटर इवेपोरेट हो गया तो डाई, कलर्ड डाई उस इंक की ब्लू कलर की यहीं रह जाती है। तो इस तरह से वॉलेटिलिटी के डिफरेंस में अपन यहाँ पर किसी भी कंपोनेंट में जिसमें उसके अंदर वाटर हो, अल्कोहल हो, एसीटोन हो, जो इवेपोरेट होने की क्षमता ज्यादा रखता हो उसको इवेपोरेट कर देंगे और बाकी बचा हुआ सब्सटेंस और डाई उसमें से पा लेंगे। तो इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि कलर्ड डाई मुझे इंक से निकालनी हो तो इसका इस्तेमाल करेंगे। क्लियर है सभी को? अच्छे से, बहुत अच्छे से। चलो भैया बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्लियर हुआ। वॉलेटिलिटी का मतलब पता लग गया कि वो बंदा जो कि इजीली वेपर्स बनाने की क्षमता रखता हो, लिक्विड से गैसियस स्टेट में कन्वर्ट करने की क्षमता रखता हो, उसे बोलेंगे उसकी वॉलेटिलिटी ज्यादा है। ठीक है, अब चलो आगे बढ़े। ये हो गया सेकेंड मेथड इवेपोरेशन, जिसमें एक की इवेपोरेट होने की क्षमता ज्यादा होगी, एक की कम होगी, तो इस प्रोसेस में अपन इवेपोरेशन लगाते हैं। अब इवेपोरेशन के जैसा ही एक होता है क्रिस्टलाइजेशन। अब क्रिस्टलाइजेशन और इवेपोरेशन में क्या डिफरेंस है? देखो ट्राइपॉड स्टैंड लगा रखा है, उसके ऊपर वायर गॉज रखी हुई है जिसमें से बर्नर से आग निकलेगी, बीकर के ऊपर जाएगी, बीकर में बॉइलिंग वाटर है, ठीक है, उसके ऊपर एक चाइना डिश रखी हुई है, चाइना डिश के अंदर कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है, उसको डायरेक्टली हीट नहीं कर रहे वरना वो जल जाएगा। तो बॉइलिंग वाटर जो भाप चाइना डिश तक पहुंचा रहा है, वो चाइना डिश में बचा हुआ वाटर इवेपोरेट होता है। तो यहाँ पर इवेपोरेशन हो रही है, बिल्कुल से बिल्कुल हो रही है, मतलब क्रिस्टलाइजेशन में इवेपोरेशन होती ही होती है, इवेपोरेट हो रहा है।
और इसमें भी वॉलेटिलिटी का डिफरेंस है, मतलब कोई इवेपोरेट होगा कोई नहीं होगा। अब देखो इवेपोरेट होने के साथ साथ जब सारा पानी इवेपोरेट हो जाएगा तो कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल, चमकते हुए क्रिस्टल यहाँ पे बच जाएँगे, ठीक है। तो जब किसी सब्सटेंस में क्रिस्टल भी बनने लगे ना उसी सॉल्ट के, तो उसे क्रिस्टलाइजेशन कह दिया जाता है। तो इवेपोरेशन के साथ साथ जब वहाँ पर उसी सब्सटेंस में क्रिस्टल्स भी बनने लगे तो वो हमारा क्रिस्टलाइजेशन कहलाता है, ठीक है। तो अगर मेरे पास इंक में से कलर डाई मुझे मिल रही है, इंक में से कलर डाई मुझे मिल रही है, तो उसके क्रिस्टल नहीं थे, पाउडर फॉर्म में कलर डाई थी, तो जस्ट इवेपोरेशन हो रहा है। और उसी कॉपर सल्फेट के सॉल्ट से क्रिस्टलाइजेशन, सी से कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन में क्रिस्टल बन जाएँगे। तो इस तरह से अपन जब क्रिस्टल ऑब्टेन कर ले, सारा पानी उड़ जाए, तो अपन बोलेंगे कि क्रिस्टलाइजेशन हो गया इवेपोरेशन के साथ साथ, ठीक है। क्लियर है? अच्छे से क्लियर है कि नहीं? क्लियर क्लियर, अच्छा वाला क्लियर, बिल्कुल सैनिटाइजर लगा के क्लियर, बिल्कुल फुल टू, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। तो थर्ड प्रोसेस भी क्लियर अपने को। एग्जाम्पल है कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन को अपन ने हीट अप करना है, ठीक है। अब देखो मैग्नेटिक सेपरेशन, बहुत ही तगड़ा मेथड, चुंबक की प्रक्रिया है भैया। चुंबक की प्रक्रिया में क्या होता है कि मैग्नेटिक नेचर के डिफरेंस पे किसी को अट्रैक्ट होने की क्षमता है। अगर मैं मैग्नेट आप पास में ला रहा हूँ, कोई अट्रैक्ट हो सकता है, कोई नहीं हो सकता। जैसे सिंपल सा एग्जांपल लूं, मिट्टी के अंदर ना मैंने कील डाली हुई है, आयरन नेल डाली हुई है, ठीक है। तो सैंड के अंदर जब आयरन नेल डाली हुई है, उसके ऊपर चुंबक घुमा दो, मैग्नेट घुमा दो, तो आयरन नेल को वो अट्रैक्ट करता जाएगा और सैंड और आयरन नेल अलग हो जाएँगे। तो जुदाई की टेक्निक मैग्नेटिक सेपरेशन क्लियर है कि एक मैग्नेटिक नेचर का होगा, एक नॉन मैग्नेटिक नेचर का होगा। अब ये चीज जो मैं तुमको डायग्राम्स के हिसाब से बता रही हूँ ना, ये डायग्राम तुम्हें क्लास टेंथ में देखने को मिलेगा, थोड़ा सा एडवांस है तुम्हारे लेवल पर, पर इसको भी समझो। देखो यहाँ पर जो मेरा मैग्नेटिक मटेरियल है ना, वो मान लो आयरन है, और नॉन मैग्नेटिक कुछ भी है, इंप्योरिटी है, धूल मिट्टी कंकड़ कुछ भी है, ठीक है, या कोई ऐसा मेटल है जो मैग्नेटिक नेचर का नहीं है। तो हमने क्या किया, इस फीडर में से उस पूरे सब्सटेंस को, उस पूरे पार्टिकल्स को यहाँ रॉड पे भेज रहे हैं। जैसे दो साइकिल के पहिए होते हैं ना, वो दो साइकिल के पहियों के ऊपर एक पट्टी लगा दो, रबड़ की पट्टी से ऐसे उसको पूरा कवर कर दो, ऐसे कर रखा है। अब एक साइकिल का पहिया रुका हुआ है और एक साइकिल का पहिया तुम देख रहे हो घूम रहा है, है ना। और ये साइकिल का पहिया कैसा होना चाहिए, मैग्नेटिक नेचर का।
कैसा होना चाहिए? मैग्नेटिक नेचर का। अब उसके ऊपर जो पट्टी है उसमें हमारा मटेरियल आ रहा है, तो ये हमारा पहिया, ठीक है, और ये हमारा मटेरियल इसके ऊपर आ रहा है। तो ये मटेरियल जब नीचे जाने लगेगा ना, तो इसमें से जो मैग्नेटिक मटेरियल है ना वो पूरा पूरा घूम के जाएगा। देखो जहाँ तक अट्रैक्ट कर सकता है वो मैग्नेटिक मटेरियल यहाँ तक, रेड वाला यहाँ तक आया पूरा इस पहिए तक। अब आगे तो उल्टा तो घूम नहीं सकता, यहाँ पे तो अट्रैक्शन खत्म, तो वो यहीं पे मैग्नेटिक सब्सटेंस गिरने लगता है। वेयर नॉन मैग्नेटिक को कोई फर्क नहीं पड़ता भैया ये मैग्नेटिक मील है कि नॉन मैग्नेटिक है। अब वो इम्प्योरिटीज मान लो या फिर कोई ऐसा सब्सटेंस जो कि हमारे काम का नहीं था, नॉन मैग्नेटिक नेचर का, उसे अलग करना था, तो हमने क्या किया, यहाँ मैग्नेटिक व्हील लगाया तो मैग्नेटिक मटेरियल यहाँ को इकट्ठा हो रहा था, और नॉन मैग्नेटिक कोई भी अट्रैक्शन मैग्नेटिक व्हील से नहीं कर रहा है, तो जैसे ही उसका कॉन्टैक्ट इस रबड़ से छूटता है तो वो सीधा ऐसे गिरने लगता है। और नॉन मैग्नेटिक वाला क्या करता है, पूरे पहिए में घूमता है, फिर यहाँ कांटेक्ट छूटता है, फिर यहाँ गिरता है। और नॉन मैग्नेटिक वाला यहाँ तक घूमता है और सीधा यहीं कांटेक्ट छूटा और गिर गया। ठीक है, तो इस तरह से मैग्नेटिक और नॉन मैग्नेटिक को मैग्नेटिक सेपरेशन की टेक्निक से कर सकते हैं अलग। ठीक है, क्लियर हुआ बढ़िया तरीके से सभी को अच्छे से? बच्चों जल्दी से बताओ, बहुत अच्छे से क्लियर हुआ कि नहीं भैया? थम्स अप भेजो फटाफट से अगर क्लियर हुआ हो। कोई भी डाउट तो बेझिझक बताओ, बहुत ही इजी टॉपिक है, पर क्वेश्चन में बच्चे अटक जाते हैं तो क्वेश्चन का अभी सफाया करेंगे हम। ठीक है, अब देखो पांचवी टेक्निक पे आए सब्लिमेशन। कौन सी टेक्निक है? सब्लिमेशन। इसमें हमारे जुदाई के डिफरेंसेस क्या हो सकते हैं, रीजन क्या हो सकते हैं कि एक सब्लिमेंट्री होगा, एक नॉन सब्लिमेंट्री होगा। मतलब एक हमारा सॉलिड से डायरेक्टली गैसियस स्टेट में जाने की क्षमता रखता होगा और दूसरा ऐसा नहीं करता होगा। जैसे कि हमने अमोनियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम क्लोराइड का सॉल्यूशन लिया, अमोनियम क्लोराइड का सॉल्यूशन लिया जिसमें पानी था और अमोनियम क्लोराइड था। ठीक है, ऐसे ही हम आयोडीन का ले सकते थे सॉल्यूशन, कैम्फर का ले सकते हैं। तो ये अमोनियम क्लोराइड की क्षमता है कि भैया जब नीचे से बर्नर से हमने क्या किया, इसको हीटअप किया ना, तो हीटअप करने से ये जो सॉलिड सब्सटेंस यहाँ पड़ा हुआ था ना, ये गैसियस स्टेट में जाने लगता है। अब गैसियस स्टेट में ऊपर मैंने कॉटन वूल लगा रखी है जो इसको बाहर नहीं निकलने देगी। अब इसको बाहर नहीं निकलने देगी तो यहाँ पर ये गैस इकट्ठी होती जाएगी। अब ये ऊपर वाला टेम्परेचर ना लो होता है, तो यहाँ पे जाके ना वो गैस दोबारा से लो टेम्परेचर पर, लो टेम्परेचर पर क्या होने लगती है, कंडेंस होने लगती है, और कंडेंस होकर फिर से सॉलिड फॉर्म में इस फनल के आसपास चिपकने लगती है। अब तुम ये सोच रहे होगे कि मैम इसके अंदर ही सॉलिड सब्सटेंस डाला कैसे? भैया नीचे है हमारी चाइना डिश, नीचे है खुली चाइना डिश, उसके ऊपर फनल उल्टी करके लगा दी है बस। उस चाइना डिश में अमोनियम क्लोराइड का सॉल्यूशन पड़ा है जिसमें सॉलिड सब्सटेंस है, और यहाँ पे फनल को उल्टा करके लगाया है जिसके ऊपर कॉटन की वूल लगा दी है। नीचे से चाइना डिश को गर्म कर रहे हैं तो उसमें से भाप निकल रही है, वो भाप चाइना फनल के पास पास इकट्ठी हो रही है और लो टेम्परेचर पर वो दोबारा से गैस लिक्विड स्टेट में जा, ना जाते हुए उस फनल के आसपास सॉलिड स्टेट में इकट्ठा होता जाएगा। ठीक है, और साथ ही के साथ साथ ही के साथ बच्चा लोग यहाँ पर मुझे अमोनियम क्लोराइड के वेपर्स यहाँ पे अमोनियम क्लोराइड सॉलिडिफाइड फॉर्म में मिल जाएगा और बाकी बचा हुआ वाटर वहीं के वहीं चाइना डिश में ही बचा रह जाएगा। तो ऐसे अलग करते हैं अपन। यहाँ पे तुम्हारा एग्जाम्पल कैम्फर भी आ सकता है, आयोडीन भी आ सकता है और अमोनियम के जगह हमारा और भी कंपाउंड आ सकते हैं, आयोडीन। ठीक है, क्लियर है? सब्लिमेशन क्लियर अच्छे से, बहुत अच्छे से। कोई टेक्निक, कोई एक ऐसा स्टेप कि मैम ऐसे क्यों कर रहे हैं। हाँ जी, नेफ्थलीन बॉल भी बहुत बढ़िया एग्जांपल है कि तुम रजाई में जब गद्दों में क्या करते हो कि जब तुम सर्दियां आने वाली होती है तो वो नेफ्थलीन के बॉल्स उन गद्दों में डाल देते हैं ताकि उसमें कीड़े ना पड़े या उसमें मॉइस्चर ना आए, तो ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करती है। क्लियर सभी को अच्छे से? बहुत अच्छा भैया, न्यूक्लियर क्लियर हो गया है बच्चों को, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। तो ये क्लियर हो गया, तो अब क्लियर हो गया है ना, तो यहाँ पर सभी बच्चे क्या करेंगे, अब एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे। एक बार मैं और रिपीट कर देती हूँ, बच्चों को कहना है कि एक चाइना डिश थी, उसको ट्राइपॉड स्टैंड में रखा, ठीक है, उसके अंदर अमोनियम क्लोराइड का सॉल्यूशन रखा, फिर उल्टी फनल लगा के, ऐसे फनल उल्टी लगा के उसको ढक दिया, ठीक है। ढकने के बाद जब नीचे से उसे हीट मिल रही है तो तुम्हें पता है सब्लिमेशन में डायरेक्टली सॉलिड गैसियस स्टेट में जाता है, और जब गैसियस से हमारी सॉलिड स्टेट में जाता है तो उसे डिपोजिशन कहते हैं, है ना। तो यहाँ पे सब्लिमेशन और डिपोजिशन दोनों हो रहा है। जब टेम्परेचर हाई था तो सॉलिड से गैसियस फॉर्म में गया, ऊपर जाके ये बंद है, गैसेस बाहर जा नहीं सकती, तो वो गैसेस लो टेम्परेचर पे फिर से सॉलिडिफाई होके यहाँ पे इकट्ठी होती जाती है, अमोनियम क्लोराइड यहाँ पे इकट्ठा होता जा रहा है, ठीक है। तो ये सॉलिडिफाई हो रहा है, उसकी वेपर्स बन रही थी। तो इस तरह से मुझे यहाँ पर प्योर अमोनियम क्लोराइड फनल के आसपास जमता हुआ दिखेगा जब वेपर्स बन के ऊपर सॉलिड फॉर्म में वो इकट्ठा हो जाएगा और बाकी बचा हुआ लिक्विड हमारा नीचे इकट्ठा रहेगा चाइना डिश के अंदर। तो इस तरह से हमने अलग किया अमोनियम क्लोराइड को उसके सॉल्यूशन से, ठीक है। क्लियर सभी को अच्छे से? अब देखो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन जो कि सभी बच्चे मुझे करके दिखाएंगे स्टेप बाय स्टेप। क्वेश्चन में स्टेप बाय स्टेप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि वो स्टेप बाय स्टेप ही फॉलो होना चाहिए। जैसे you are provided with a mixture, तुम्हें एक Mixture दिया जा रहा है जिसमें सैंड है, आयरन फिलिंग्स है, अमोनियम क्लोराइड है और सोडियम क्लोराइड है, ठीक है। एक Mixture है जिसमें मिट्टी है भैया, आयरन की फिलिंग्स है भैया, ठीक है, और अमोनियम क्लोराइड है भैया। और भैया क्या है भैया, क्या है बताओ जल्दी से जल्दी से। और सोडियम क्लोराइड है, NaCl है। अब बोले describe the procedures you would use to separate these constituents from the mixture. इन कॉन्स्टिट्यूएंट्स को, इन अलग अलग कंपोनेंट को Mixture से हटाने के लिए कौन कौन सी जुदाई की प्रक्रिया अपन लगाने वाले हैं, कैसे इनके बीच में दरारें लाएँगे, सबको अलग अलग कैसे करेंगे। तो सबसे पहला मेथड क्या होगा, देखते ही बताओ कि सबसे पहला मेथड क्या होगा कि मैं इसको अलग करने के लिए सबसे पहला वही मेथड लगाऊँगी, सिर्फ वही, बाकी क्यों नहीं। तो अभी तक जितने मेथड मैंने पढ़े हैं पांच, फिल्ट्रेशन और कौन कौन सा हमारा इवेपोरेशन, क्रिस्टलाइजेशन, मैग्नेटिक सेपरेशन और सब्लिमेशन, इन पांच में से ही कोई हमारे यूज होंगे। तो बताओ बताओ भैया, ज्यादा वोट जहां मिलेंगे वो करेंगे अपन। जल्दी जल्दी बताओ, ऐसा कौन सा यहाँ पे ये लास्ट क्वेश्चन है उसको अपन अटेम्प्ट करेंगे और सभी बच्चे बताएंगे कि पहले कौन सी मेथड लगाऊं। मेरे पास मिट्टी है, उसमें आयरन नेल्स है, अमोनियम क्लोराइड है, NaCl है, क्या लगाऊं ऐसा कि सबसे पहले वो चीज तो यहाँ से अलग हो जाए, फिर बाकी बचे हुए अलग में से निकालेंगे हम। भैया कई बच्चे बोल रहे हैं फिल्ट्रेशन, कई बोल रहे हैं सब्लिमेशन, कई बोल रहे हैं यहाँ पर हमारा मैग्नेटिक सेपरेशन। तो जिन बच्चों ने मैग्नेटिक सेपरेशन बोला है बिल्कुल सही है, मैग्नेटिक सेपरेशन बिल्कुल सही है कि पहले सबका सॉल्यूशन पड़ा है, इसमें से कोई भी मैग्नेटिक मटेरियल का नहीं है, बस आयरन नेल हमारी आयरन मैग्नेटिक मटेरियल की है, तो मैग्नेटिक सेपरेशन से आयरन फिलिंग को यहाँ से हटा दिया जाएगा। ये भैया आउट, गेम से आउट, क्लियर। अब देखो तुम्हारे पास बच गई है सैंड, तुम्हारे पास बच गया अमोनियम क्लोराइड, तुम्हारे पास बच गया NaCl। तो बताओ भैया क्या करोगे? सैंड है, अमोनियम क्लोराइड है और NaCl है, बताओ क्या करोगे? जल्दी से बताओ भैया क्या करोगे, जल्दी जल्दी। अब यहाँ पे सैंड घुलती भी नहीं है पानी में, तुम पानी मिला लो इसके अंदर, पानी मिला के सॉल्यूशन बनाओ, सॉल्यूशन मिला के यहाँ पर पहले तुम फिल्ट्रेशन करोगे या सब्लिमेशन करोगे ये बताओ। फिल्ट्रेशन करेंगे तो सैंड अलग हो जाएगी, है ना, पर अमोनियम हाइड्रोक्साइड के अंदर भी सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं, क्या पता वो भी फिल्टर पेपर में आ जाए। तो पहले एक काम ऐसा करें कि अमोनियम क्लोराइड को ही सबलाइम कर दे, सब्लिमेशन कर दे। कर दे क्या ऐसा? जल्दी से बताओ भैया, कर दे क्या ऐसा? तो उस बीकर के अंदर, बहुत अच्छे बच्चों, पहले क्या होगा, सब्लिमेशन की चाइना डिश में ये तीनों चीजें रखेंगे, ठीक है, चाइना डिश में ये तीनों चीजें रखेंगे, इसमें अमोनियम क्लोराइड होगा, ठीक है, और सैंड होगा और NaCl होगा। अब ये सब तो इवेपोरेट नहीं होंगे, ये हमारा सॉलिड से डायरेक्टली गैसेस फॉर्म में जाकर ऊपर इकट्ठा होता रहेगा। सैंड की कोई हमारे गैसेस फॉर्म नहीं निकलती, हमारे टाटा नमक की भी कोई गैसेस नहीं निकलती है, तो ये दोनों यही चाइना डिश में अपना सॉल्यूशन बना के रह जाएंगे। अमोनियम क्लोराइड फनल पे इकट्ठा हो जाएगा, तो इसको यहाँ से इकट्ठा कर लेंगे, ठीक है। अब तुम्हारे पास तीसरे स्टेप में बच गया सैंड और NaCl बस, है ना। अब तुम्हें यहाँ पर सैंड को तो बहुत इजीली NaCl तो पानी में घुल जाएगा, तुमने पानी मिला रखा है इसमें, है ना, वाटर मिला रखा है ना, इधर भी वाटर मिला हुआ था, तो यहाँ पर तुमने क्या किया, यहाँ बेशक से वाटर ना मिलाओ पर यहाँ वाटर जरूर मिलाना है कि सॉल्यूशन बनाया, तो सैंड को फिल्ट्रेशन से कर लिया अलग, सैंड को फिल्ट्रेशन से कर लिया अलग। अब पानी और NaCl नमक बच गया है, अब इसमें से पानी को इवेपोरेट कर दो, NaCl और पानी में से पानी को कर दो इवेपोरेट, और इवेपोरेशन करने के बाद तुम्हें NaCl के क्रिस्टल्स मिल जाएंगे, तो साथ ही साथ तुम्हारा क्रिस्टलाइजेशन भी हो रहा है। क्लियर है? बढ़िया तरीके से क्लियर है कि नहीं बच्चा लोग? एक एक स्टेप, स्टेप बाय स्टेप चलेगा, कहीं भी गड़बड़ करी भैया मार्क्स बिल्कुल जीरो। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ कि नहीं? बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बच्चा लोग, बहुत ही बढ़िया। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, अभी तो हमने सिर्फ पांच मेथड पढ़े और वो पांचों के पांचों यहाँ लगा डाले, ठीक है, देख रहे हो, पांचों के पांचों यहाँ लगा डाले, एक भी नहीं छूटा। तो ऐसा क्वेश्चन आएगा जहां पे ज्यादा से ज्यादा अपन टेक्निक लगाकर अलग अलग सॉल्ट को, अलग अलग कंपोनेंट्स को Mixture से अलग कर पाए, ठीक है। क्लियर है सभी को बढ़िया तरीके से, क्रिस्टल क्लियर। तो बाकी बची हुई प्रॉपर्टीज जो है ना, बाकी बची हुई जुदाई की टेक्निक्स कौन-कौन सी, कि अपने को यहाँ पर अलग करना है किस किस को, अब सेपरेटिंग फनल से, डिस्टिलेशन से, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से, क्रोमेटोग्राफी से और सेंट्रीफ्यूगेशन से। ये पांचों बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इनको अलग करने की, इनको जुदा करने की टेक्निक अपन देखेंगे मंडे को। तब तक प्रैक्टिस करते रहो, डाउट लगाते रहो, कहीं भी दिक्कत आए बेझिझक पूछो। संडे को जो भी प्रैक्टिस करो उसके डाउट भैया यहाँ पे क्लास में पोस्ट कर देना। और हमें स्ट्रैटेजी से चलना है तो बिल्कुल प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेट करते हुए चलेंगे, कुछ भी रटना नहीं है, तो उसी स्ट्रैटेजी से सारे कंसेप्ट आपके क्लियर कराऊंगी। तो मिलते हैं बच्चों फिर अगली क्लास में, तब तक प्रैक्टिस करते रहो, डाउट लगाते रहो। Bye bye, take care.